नमस्कार। लोकसभा की पाँच सौ तैंतालीस सीटों पर जो नया सर्वे निकलकर सामने आ रहा है, इस हिसाब से किसको कितनी सीटों पर जीत मिल सकती है, क्योंकि NDA ने तीन सौ प्लस सीटों का यहां पर दावा कर दिया है, तो किसके दावे में कितना दम दिखता है, विपक्ष का एक साथ यहां पर खड़ा दिखाई देगा। क्या दो हज़ार चौबीस में हैट्रिक की तरफ बढ़ने वाले हैं प्रधानमंत्री मोदी जी? इसको लेकर सटीक और महत्वपूर्ण विश्लेषण क्या कहता है, क्योंकि जिस प्रकार से यहां पर ममता बनर्जी और आम आदमी पार्टी रही है, शिवसेना यहां पर बिखर चुकी है, क्योंकि शिवसेना भी ये माना जा रहा था कि कहीं ना कहीं यहां पर यूपी के साथ आ सकती है, लेकिन अब कहीं ना कहीं महाराष्ट्र में बड़ा यहां पर खेल हो चुका है। और इसी बीच अगर बात की जाए तो महाराष्ट्र की जो अड़तालीस सीटें हैं लोकसभा की, वो काफी महत्वपूर्ण हो गई थी। ऐसे में अब कहीं ना कहीं बीजेपी का पलड़ा महाराष्ट्र में भी भारी नजर आ रहा है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो जिस प्रकार से यहाँ पर ममता बनर्जी रही है, उन्होंने भी यहाँ पर विपक्ष को एक साथ लाने की कोशिश की है, तो उद्धव ठाकरे जिस प्रकार से बड़ा उलटफेर हुआ है, इस समय अगर लोकसभा चुनाव होता है तो फिर क्या तस्वीर बन सकती है, इसको लेकर कुछ महत्वपूर्ण विश्लेषण जो नया सर्वे यहां पर निकलकर आ रहा है। देखिए, आम आदमी पार्टी, तृणमूल कांग्रेस, शिवसेना अब टूट चुकी है। शिवसेना के हालांकि कुछ विधायक और सांसद अभी भी यहां पर उद्धव ठाकरे के साथ हैं, यूपीए में शामिल हो जाते हैं, तो फिर क्या तस्वीर बनती है। इसके अलावा इसमें अगर बात की जाए तो आर जे डी है, यहां पर बात की जाए तो जिस प्रकार से यहां पर यूपी के लिए यहां पर कह सकता अखिलेश यादव है, या फिर जो अन्य दक्षिणी जो यहां पर क्षेत्र है उसके लिए अगर विपक्ष साथ आता है तो फिर क्या तस्वीर बन सकती है। लोकसभा की पांच सौ तैंतालीस सीटों पर अगर बात की जाए तो आज जो स्थिति में यहां पर बीजेपी दिखाई दे रही है, अठारह राज्यों में बीजेपी अपने दम पर और यहां पर सहयोगी के साथ सरकार में है, जबकि कांग्रेस को बड़ा झटका महाराष्ट्र में लग गया है। महाराष्ट्र में शिवसेना, एन सी पी, कांग्रेस की सरकार बिखर चुकी है, जबकि बीजेपी शिंदे गुट के साथ सरकार में है। तो एक और राज्य में यहां पर कांग्रेस को झटका रहा है। इसके अलावा आम आदमी पार्टी दो राज्यों पर काबिज हो चुकी है, यहां पर तृणमूल कांग्रेस और यहां पर जो दक्षिणी यहां पर राज्य रहे हैं इनकी सरकारें हैं वो काफी महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि दक्षिण राज्यों में कहीं ना कहीं बीजेपी का यहां पर काफी बड़ा वर्चस्व नहीं है, केवल यहां पर कुछ ही विधायक और सांसद रहे हैं। ऐसे में क्या बीजेपी यहां पर बड़ा खेल कर पाएगी, जिस प्रकार की हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी जी ने यहां पर जो है बड़ा यहां पर ऐलान किया है दक्षिणी यहां पर राज्यों को लेकर, तो क्या यहां से शुरुआत होगी, क्योंकि हिंदुत्व के सहारे क्या यहां पर प्रधानमंत्री मोदी जी दो हज़ार चौबीस में हैट्रिक की तरफ बढ़ेंगे। आइए जानते हैं नए सर्वे के हिसाब से क्या कुछ आंकड़े यहां पर निकल कर आ रहे हैं। पांच सौ तैंतालीस सीटों में से दो सौ बहत्तर सीटों पर पूर्ण बहुमत मिलता है, तो क्या NDA के पास फिर से बहुमत का आंकड़ा मिलेगा या फिर यूपी प्लस अन्य मिलकर यहां पर वापसी के दरवाजे खोल पाएंगे? इसको लेकर आपको सभी राज्यों के आंकड़े दिखाते हैं। देखिए, शुरुआत करते हैं असम की चौदह लोकसभा सीटों में से बीजेपी प्लस के लिए दस सीटें जा सकती है, यूपी के खाते में तीन सीटें, अन्य की बात की जाए तो एक सीट यहां पर आ सकती है। पश्चिम बंगाल काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। अगर बात की जाए विधानसभा चुनाव में बीजेपी ने यहां पर तृणमूल कांग्रेस को टक्कर दी है, हालांकि तृणमूल कांग्रेस ने अपनी सरकार बना ली, लेकिन बीजेपी यहां पर भी जो है करीब पचहत्तर सीटों पर जीती है। इसके अलावा लोकसभा में भी यहां पर काफी बड़ा बवाल देखने को मिला था। इस हिसाब से बीजेपी बीस प्लस अन्य की बात की जाए तो अन्य में जिसमें तृणमूल कांग्रेस है बीस सीटें, जबकि दो सीटें यूपीए अन्य के पक्ष में जाने की संभावना लगाई जा रही है, जो पश्चिम बंगाल को लेकर आंकड़े रह सकते हैं। इसके अलावा हरियाणा की दस सीटें काफी महत्वपूर्ण हो गई हैं। हरियाणा की दस सीटों में बीजेपी चार सीटों पर जबकि यूपीए के पक्ष में छह सीटें जा सकती हैं, क्योंकि हरियाणा में जिस प्रकार से यहाँ पर बड़ा उलटफेर देखने को मिला था, कहीं ना कहीं किसान आंदोलन का भी असर यहाँ पर देखने को मिला था। इस हिसाब से कुछ ना कुछ सीटों का नुकसान हो सकता है, लेकिन फिर भी बढ़ यहाँ पर जो है बीजेपी का भारी हो सकता है। केरल की बीस सीटें, यहां पर बात की जाए तो बीजेपी प्लस के लिए सात सीटें जो कि गठबंधन में साथ चुनाव लड़ते हैं, जबकि यूपी के पक्ष में तेरह सीटें यहां पर आ सकती है। बीस सीटों की जो आंकड़े रह सकते हैं। तमिलनाडु को उनतालीस सीटें में से बीजेपी प्लस के लिए बीस सीटें, जबकि यूपी के पक्ष में दस सीटें। अन्य की बात की जाए तो नौ सीटें यहां पर आ सकती हैं, जो कि यहां पर बड़ा उलटफेर देखने को मिला है। जबकि दिल्ली की सात सीटों में अगर बात की जाए तो सातों सीटों पर एक बार फिर से बीजेपी कब्जा जमा सकती है। हालांकि आम आदमी पार्टी ने यहाँ पर विधानसभा चुनाव में जो है बीजेपी को कड़ी टक्कर दी थी और एक बहुत बड़े मार्जिन से उन्होंने यहाँ पर फिर से जीत हासिल की है। तो क्या एक बार फिर से लोकसभा की सात सीटों पर बीजेपी जीत हासिल कर पाएगी नहीं, ये काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। इसके अलावा अगर बात की जाए आंध्र प्रदेश की पच्चीस सीटों में से बीजेपी पंद्रह सीटें, जबकि यहां पर बात की जाए यूपी प्लस के लिए सात सीटें, अन्य की बात की जाए तीन सीटें अन्य के पक्ष में जा सकती हैं। यहां पर जो आंकड़े निकलकर सामने आ रहे हैं। इसके अलावा राजस्थान की पच्चीस सीटें काफी महत्वपूर्ण हो जाती हैं, क्योंकि पच्चीस सीटों में जिस प्रकार से बीजेपी यहां पर बीस सीटों पर कब्जा जमा सकती है, जबकि यूपी के पक्ष में चार सीटें, अन्य की बात की जाए तो एक सीट यहां पर अन्य के पक्ष में जा सकती है। पंजाब की तेरह लोकसभा सीटें काफी महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि पंजाब में आम आदमी पार्टी ने यहां पर सरकार बना ली है। हालांकि हाल ही में जो है यहां पर एक सीट पर जो उपचुनाव था उस पर यहां पर जो है संगरूर लोकसभा सीट यहां पर आम आदमी पार्टी हार गई है। तो क्या आम आदमी पार्टी को यहां पर झटका लगेगा? बीजेपी अपनी यहां पर संख्या बढ़ा पाएगी, क्योंकि यहां पर शिरोमणि अकाली दल ने यहां पर सीट हासिल की है। इस हिसाब से अगर बात की जाए तो बीजेपी तीन सीटों पर, जबकि यहां पर यूपीए प्लस अन्य मिलाकर यहां पर दस सीटों पर जीत हासिल कर सकते हैं, जो आंकड़े रह सकते हैं। छत्तीसगढ़ की ग्यारह सीटें, बीजेपी आठ सीटों पर, तीन सीटें जहां पर यूपीए के खाते में जा सकती हैं, जबकि पुडुचेरी की एक सीट पर यूपीए कब्जा जमा सकता है। झारखंड की चौदह लोकसभा सीटों में बीजेपी दस, जबकि यूपीए के पास यहां पर चार सीटें जा सकती हैं। महाराष्ट्र की अड़तालीस सीटों पर काफी बवाल देखने को मिल रहा है, क्योंकि महाराष्ट्र में शिवसेना यहां पर एन सी पी कांग्रेस के साथ सरकार में थी, लेकिन उसमें भी बड़ा बवाल हो गया है। अब महाराष्ट्र के लिए अगर बात की जाए तो विधायक यहां पर बिखर गए हैं। इसमें अगर बात की जाए तो यहां पर सांसद हैं, अब वो किसके पक्ष में जाते हैं, क्या शिंदे गुट के साथ जाते हैं पर उद्धव ठाकरे के साथ रहते हैं, ये काफी महत्वपूर्ण हो जाता है। इस हिसाब से महाराष्ट्र में फिलहाल यहाँ पर आंकड़ों पर गौर किया जाए तो तक के आंकड़े बन सकते हैं, लेकिन इन आंकड़ों में बड़ा उलटफेर होगा, क्योंकि महाराष्ट्र में खलबली यहाँ पर देखने को मिल रही। प्लस बीजेपी पंद्रह, जबकि यूपी के पक्ष में जो तैंतीस सीटें जा रही थी, अब उनमें यहाँ पर उलटफेर हो रहा है। अब यहाँ पर कहीं ना कहीं यहाँ पर बीजेपी प्लस शिंदे गुट के जो आंकड़ा है वो तैंतीस तक पहुंचेगा, जबकि अन्य के पक्ष में यहाँ पर यूपीए के पक्ष में पंद्रह सीटें आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर सारा जो मामला है, जो अब सरकार बदल गई है, तो यहाँ पर काफी उलटफेर आप देखने को मिलेगा। इसके अलावा कर्नाटक की अट्ठाईस सीटों में से यहाँ पर बीजेपी इक्कीस सीट है, जबकि यूपी के पक्ष में सात सीटें यहाँ पर आ सकती हैं, जबकि उड़ीसा की इक्कीस सीटों में से बीजेपी दस सीटों पर, जबकि यूपी के पास जो है पांच सीटें, अन्य की बात की जाए तो अन्य के पक्ष में छह सीटें आ सकती हैं। अगर बात की जाए मध्य प्रदेश की उनतीस सीटों में से बीजेपी पच्चीस सीटें, जबकि यूपी के खाते में चार लोकसभा सीटें आ सकती हैं। जबकि मणिपुर की दोनों सीटों पर एक एक सीट पर यहां पर यूपी प्लस एन डी ए के पक्ष में जा सकती हैं। उत्तर प्रदेश की अस्सी लोकसभा सीटें, क्योंकि हाल ही में दो सीटें ऐसी रही हैं जहां पर भारतीय जनता पार्टी ने यहां पर जीत हासिल की है और यहां पर वो सीटें हासिल की हैं जो कि समाजवादी पार्टी का किला था। इस हिसाब से बीजेपी प्लस को यहां पर पचहत्तर प्लस सीटें जा सकती हैं, जो आंकड़ा यहां पर बन रहा है। क्योंकि यहां पर बात की जाए तो यूपी के पक्ष में यहां पर दो सीटें, अन्य के समाजवादी पार्टी, बहुजन समाजवादी पार्टी को आठ सीटें जा रही हैं, लेकिन अब यहां पर गिरावट देखने को मिलेगी। भारतीय जनता पार्टी पचहत्तर प्लस सीटें यहां पर उत्तर प्रदेश में हासिल कर सकती है। और ये माना जाता है कि जिसकी यहां पर ज्यादा यहां पर सांसद जीतते हैं उत्तर प्रदेश से ही होकर जाता है केंद्र की ओर रास्ता। और उत्तर प्रदेश में बीजेपी विधानसभा चुनाव भी जीती है, एक बड़े मार्जिन से जीती है। हाल ही में दो लोकसभा सीटों पर भी यहां पर भारतीय जनता पार्टी ने जीत हासिल की है और उत्तर प्रदेश से तय होने वाला है लोकसभा के लिए। यहां पर भारतीय जनता पार्टी की अच्छी स्थिति दिखाई दे रही है। उत्तराखंड की पांच सीटों में से बीजेपी चार सीट, एक सीट यूपी के पक्ष में जा सकती है। गुजरात की छब्बीस सीटों पर सभी छब्बीस सीटों पर भारतीय जनता पार्टी की जीत हो सकती है। इसके अलावा अरुणाचल प्रदेश की दो सीटों पर, दोनों सीटों पर बीजेपी जीत रही है। मेघालय की दोनों सीटों की अगर बात की जाए बीजेपी यूपीए के पक्ष में एक एक सीट यहां पर बढ़ सकती है। अगर बात की जाए मिजोरम की एक सीट पर बीजेपी जीत हासिल कर सकती है। लक्षद्वीप की एक सीट पर भी बीजेपी कब्जा जमा सकती है। नागालैंड की एक सीट पर यूपीए का पलड़ा भारी हो सकता है। जम्मू कश्मीर की छह लोकसभा सीटें काफी महत्वपूर्ण जाती हैं। यहाँ पर हाल ही में जो निकाय चुनाव रिजल्ट रहे थे उसमें भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी यहाँ पर उभर कर सामने आई थी। इस हिसाब से भारतीय जनता पार्टी को चार सीटें जबकि यूपी प्लस अन्य के पक्ष में दो सीटें यहाँ पर जा सकती है, जो कि गुपकार गठबंधन है उसको यहाँ पर दो सीटें मिल सकती हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए हिमाचल प्रदेश की चार लोकसभा सीटों में से तीन सीटों पर बीजेपी जबकि एक सीट यूपी के पक्ष में जा सकती है। सिक्किम की एक सीट पर बीजेपी कब्जा जमा सकती है। बिहार की चालीस लोकसभा सीटें काफी महत्वपूर्ण हो जाती हैं। अब बिहार के लिए अगर बात की जाए तो नीतीश कुमार प्लस है यहाँ पर बीजेपी गठबंधन में है और इस हिसाब से बीजेपी को तीस सीटें जबकि यूपी प्लस अन्य के पक्ष में दस लोकसभा सीटें आ सकती हैं। अगर बात की जाए गोवा की दो सीटों पर तो दोनों सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का कब्जा हो सकता है। इसके अलावा बात की जाए तो दमन और दीव की एक सीट पर बीजेपी कब्जा जमा सकती है। दादरा नगर हवेली की एक सीट पर भी बीजेपी कब्जा जमा सकती है। तेलंगाना की सत्रह सीटें काफी महत्वपूर्ण हो जाती हैं और यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी आठ जबकि यूपी प्लस अन्य के पक्ष में नौ सीटें यहाँ पर जा सकती हैं। त्रिपुरा की दो सीटों में अगर बात की जाए भारतीय जनता पार्टी प्लस यूपी के पक्ष में एक एक सीट जा सकती है और अंडमान निकोबार की एक सीट पर भी भारतीय जनता पार्टी यहां पर कब्जा जमाती नजर आ रही है। चंडीगढ़ की एक सीट पर भी भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है। इस हिसाब से सभी पांच सौ तैंतालीस सीटों पर जो इस स्थिति में आंकड़े दिखाई दे रहे हैं, यदि आज चुनाव हो जाते हैं तो भारतीय जनता पार्टी प्लस एनडीए जो गठबंधन है तीन सौ प्लस सीटें यहां पर हासिल कर सकती है। जो दावा यहां पर किया गया है, यहां पर जो नया सर्वे निकल कर आ रहा है उस हिसाब से एनडीए के पक्ष में तीन सौ दस सीटें प्लस जा सकती हैं, यानी भारतीय जनता पार्टी प्लस एनडीए इस वक्त चुनाव लोकसभा के लिए तो पूर्ण बहुमत के साथ सरकार बनाती नजर आ रही है। इसमें और सीटें जुड़ सकती हैं क्योंकि महाराष्ट्र के लिए जो आंकड़ा बढ़ा है उसमें यहाँ पर उलटफेर होता नजर आ रहा है। प्लस यू पी की बात की जाए तो यू पी को यहाँ पर एक सौ सैंतीस प्लस माइनस सीटें हो सकती है, कुछ सीटें उनकी घट सकती हैं क्योंकि शिवसेना यहाँ पर जो है टूट चुकी है, महाराष्ट्र में झटका लग चुका है। इसके अलावा अन्य की बात की जाए तो छियानवे प्लस माइनस हो सकती है। तो ये महाराष्ट्र यहाँ पर बड़ा उलटफेर हुआ है। इसके अलावा अगर बात की जाए तो जिस प्रकार से यहाँ पर नए आंकड़े निकल के सामने आ रहे हैं, यानी सभी पांच सौ तैंतालीस सीटों के जो आंकड़े हैं उसमें बड़ा उलटफेर होता नजर आ रहा है। एक बार फिर से एन डी ए यानी मोदी सरकार दोबारा से दो हज़ार चौबीस में सरकार बना सकती है, यहाँ पर हैट्रिक की तरफ बढ़ सकती है, ये आंकड़े निकल कर आ रहे हैं। लेकिन ये तो चुनावी आंकड़े, चुनावी अनुमान है, आने वाले वक्त में क्या होगा ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन आपको क्या लगता है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर किए। क्या दो हज़ार चौबीस में प्रधानमंत्री मोदी जी हैट्रिक लगा पाएंगे या फिर यू पी ए प्लस अन्य जो दावा कर रहा है कि इस बार वो प्रधानमंत्री मोदी जी को हरा देंगे, तो इस पर अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर रखिए। तो मिलते हैं दोस्तों सटीक और महत्वपूर्ण विश्लेषण के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।